जब बात होती है electric car की तो, सबसे पहले दिमाग में जो question आता है, क्या efficiency है? यानि यह से हैं पैट्रोल वाली car की बात करें या पर डीजल वाली car की बात करें यहाँ भी कितना देती है? यह बहुत बहुत टी है यानि कि वह एक लिटर में कितना किलो मिटर चलती है? तो बिल्कुल भाई हमारी thinking बदली नहीं है यहाँ पे बिल्कुल same question हम अपने आप से करते हैं कि भाईया यह car जो electric वाली car है उसकी efficiency क्या यानि कि कितना देती है यानि कि दोस्तों यहाँ पे जो उसकी battery है वो कितनी जादा powerful है यानि कि single chart में कितना चलती है भाई यह चीज question हमेशा खड़ा रहता है और यह यहाँ पे challenge बना हुआ है बड़ी बड़ी company के लिए इवन दोस्तों Tesla की बात करें जो कि यहाँ पे world का best car maker electric car maker यहाँ पे रोस्तों उसके सामने भी यह challenge है और दिन बर दिन वो इस पे काम कर रहा है उसका research and development जो wing है वो इस पे काम कर रहा है तो दोस्तों यहाँ इन सब चीजों में कमाल करते वे एक company यहाँ पे सामने आई है जो कि एक Swiss startup है और दोस्तों वो कहती है कि उसने एक ऐसी battery car की तयार कर ली है जो कि दोस्तों यहाँ पे single charge में आपकी car को 1000 km तक दोड़ा सकती है तोस्तों अगर आपको बिल्कुल भी idea नहीं इसके वारे में तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि यार यह record है record मतलब इस से पहले आज से पहले ऐसा कुछ देखा नहीं गया है यह दोस्तों यहाँ पे पहली बार होगा ऐसा अगर इनकी बातों में बिल्कुल भी थोड़ी बहुत भी सच्चाई होती है तो यहाँ पे फिलाल संसार का यानि यह पूरे वर्ड का सबसे पहला जबरदस्ट वाले invention होगा अगर मैं बता दूगी जहाँ पे टेसला के model 3 वाले जो कारे आती है उसमें दोस्तों जो सबसे आदा टॉप की बैटरी फिलाल तो उसमें यूज होता जो उसका performance है वो है दोस्तों 250 watt आर्क पर केजी की जो density की efficiency है वो यहाँ पे आती है जबकि दोस्तों यह जो company आई है वो दोस्तों जो claim करती है 1000 watt आर्क पर केजी की जो density है वो अली बैटरी उसने तयार कर लिये यहाँ भी दोस्तों मैं बता दूगी जो Tesla है अभी जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई 250 watt आर्क पर कि बैटरी इनके top model में आती है और यहाँ पर दोस्तों जो इनका अगला target है वो है 330 इस density की बैटरी यहाँ पर लाना फिलाल अभी 280 में है और यहाँ पर यह जो इनोवित company है वो कहती है भाईया हमने 1000 निकाल गया यानि कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर बड़े बड़े बैटरी मेकर हैं वो भी मतलब ऐसा नहीं कर पाया है यानि कि बता दूए टेसला की बैटरी बनाता है पैना सॉनिक वो अभी तक इसको यही दे पाया यहां की दोस्तों बताव कि यूएस का जो energy department है energy federation वो यहां पर दोस्तों जिस पे काम कर रहा है और research and development wing जो उनका जो यहां पर काम कर रहा है वो अप टू 500 kilowatt पर कीजी वाली बैटरी पे काम कर रहा है याने की अभी भी वो research में है और यहां पर जो company के दावे हैं वो कहते ही कि almost 1000 वाला तयार कर लिया है जो कि दोस्तों यहां भे record है बिल्कुल breaking record है और एक बार single charge करने पर 1000 km चलती है तो यार यह कोई छोटी मोटी बात नहीं है यह बहुत बड़ा innovation है अब दोस्तों अगर मै इस battery के structure की बात करो तो यहां पर basically अभी तक जो electric car use होती है उनकी battery जो होती है वो lithium ion wet वाली याने की जिसमें liquid भरा रहता है वो आली liquid based वाली जो battery फिलाल तो आती है और यहां में बता दू एक solid state battery के उपर research चल लहा है वो अभी तक के वर lab तक ही पहुँची वी है यहां भी म लेकिन फिलाल सोचने वाली बात यह जो इनोवेत कमपनी है जो swiss की start-up है यहां पे यह जो battery लाई है इतनी जबरदस efficiency वाली वो भी दोस्तों यहां पे liquid based है यानि की lithium ion liquid based battery फिलाल यहां पे लाई है लेकिन दोस्तों यहां पे कुछ difference है और वो difference क्या है जो दोस्तों यहां पे और्गैनिक और इन ऑर्गैनिक सब्स्टेंस का था है, जो यहां पे जो नॉर्मल बैटरी अधोगहरा है जिय걸ते हैं वह ब्रॉज्टिनिक thirds सब्सक्रवार रही है वह कहते हैं वह क्या हैं कि हम और गेनेक सबस्टेंस की तो ये इस करते हैं जो कि यहां पर जो दोस्तों यहां पर इसा कि यहां पर आप अपर दोस्तों इस चीजे बैटरी के फिलाल इन और गेने की यूगyseβै यहाँ पींद्ध जैसे मैं आपको बताए कि यह इन फ्लेमबल होता है तो यहाँ भी दोस्तों जो पहला फाइदा है वह दोस्तों यह है कि यहाँ जो इसका रिस्क है यानिक जो बैटरी में आग लगने का आग लगने की घटनाएं होती है वह यहाँ पे रेडियूस हो जाती क्योंकि यह इतना ज़ाधा फ्लेमबल नहीं है और दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा फायदा है बैटरी में इन और्गेनिक सबस्टेंस यूज करने का वो यह है दोस्तों जो इन और्गेनिक सबस्टेंस होते हैं वो थोड़ा सा कम रियक्टिव होते हैं जो अभ्neक्रिया उनकी होती है अधर सबस्टेंस की साथ वो बहुत ज़ादा कम होती है जिससे की दोस्तों इस बैटरी को बनाने में यानिकी इनके मैनुफेक्टरिंग करने में जो रिस्क होते हैं वो बहुत ज़ादा रिडियूस हो जाते हैं और यहां पे बहुत ही छोटे से मतलब package में एक तरह से आप कह सकतों कि बड़ी strength यहां पे pack करने में आसानी होती है, overall मतलब बोले तो आपको जो battery होती है दोस्तों उसे बनाने में बहुत आसानी होती है, तो फिलाल दोस्तों यह जो company claim करती है, इसके बारे में तो फिलाल मैं technology जब-जब market में आती है, वो यकीन मानिए दोस्तों काफी ज़दा improvement होती है, काफी ज़दा revolutionary होती है, फिलाल तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगर आपका इस वीडियो के regarding है कोई question या फिर आप करना चाहते है कोई comment तो comment section आपके लिए खालिए, वहाँ पे जाके आप अपनी thoughts मुझे बता सकते हैं, और अगर आपने इस वीडियो को like और share नहीं किया तो कर दिजे और चैनल को subscribe कर लिए, इस तरह के interesting वीडियो दोस्तों आपको मिलते रहते हैं, मैं मिलूँगा आपसे next interesting वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जैहिंद जैहिंद